नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं candid dusting powder के बारे में। जैसे कि दोस्तों, इसके उपयोग फंगल इन्फेक्शन में किए जाते हैं। इसके अलावा भी कौन-कौन सा कंडीशनों में आप इस candid dusting powder को यूज कर पाएंगे, किस तरीके से आपको यूज करना है, कौन इसे मैन्युफैक्चरिंग करता है, कौन सा इंग्रेडिएंट्स इस candid dusting powder के अंदर उपयोग किए गए, संपूर्ण जानकारी इस वीडियो के अंदर आपको देने वाले हैं। यदि आपने अभी तक वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सो दोस्तों, चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। 60 ग्राम की पैकेजिंग में आपको देखने को मिल जाएंगे दोस्तों। 90 रुपया इसका एमआरपी है। ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड कंपनी द्वारा इसे मैन्युफैक्चरिंग किए जाते हैं। अगर इसके ऊपर उपयोग किए जाने इंग्रेडिएंट्स के बारे में बात करें दोस्तों, क्लोट्रीमेजोल 1% वेट बाय वेट और दोस्तों टाक उपयोग किए गए हैं। अगर इसके यूजेस के बारे में बात करें तो दोस्तों, फंगल इन्फेक्शन, दांत खाज खुजली, इचिंग, स्किन पर इरिटेशन, रेडनेस, रैशेस, स्वेलिंग में इसके उपयोग किए जाते हैं। यदि इनमें से किसी भी तरीके का समस्या आपके अंदर देखने को मिलती है, इस कंडीशन में आप इस candid dusting powder को उपयोग कर पाएंगे। अगर इसके डोसेस के बारे में बात करें तो दोस्तों, यूज करने से पहले आप अपने डॉक्टर से एक बार कंसल्ट जरूर करें। और दोस्तों, जिस जगह पर आपका फंगल इन्फेक्शन, दांत खाज खुजली की समस्या है, उस जगह पर आप अच्छी तरह से क्लीन कर ले, उसके बाद इस candid dusting powder को उपयोग करें। अभी बात कर लेते इसके साइड इफेक्ट के बारे में। यदि आप इस candid dusting powder को यूज करते हैं, क्या क्या आपको साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं। तो दोस्तों, इसके तो अभी तक साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिले हैं। बाई दफा आपको इस candid dusting powder को यूज करने के बाद किसी भी तरीके का साइड इफेक्ट देखने को मिलती है, आप अपने नजदीक के डॉक्टर से कंसल्ट करें, उसके बाद इस candid dusting powder को उपयोग करें। उम्मीद करता हूं आपको candid dusting powder के बारे में संपूर्ण जानकारी मिल गई होगी। आपके साथ मिलते हैं नेक्स्ट में और एक न्यू मेडिसिन से रिलेटेड वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.